हेलो फ्रेंड्स, आप अगर आप सोच रहे हैं कि आप namkeen का बिज़नेस कैसे शुरू कर सकते हैं तो मैं इस वीडियो में आपको यही जानकारी देने वाली हूँ कि आप namkeen का बिज़नेस कैसे करें, कितनी लागत होगी और किन किन चीज़ों की आपको आवश्यकता होगी, कैसे आप अपने बिज़नेस की marketing करेंगे, कच्चा माल कहाँ से आपको मिलेगा और प्रति एक किलो की packing की namkeen पे आपको कितना मुनाफा होगा। इन सब चीज़ों की जानकारी मैं अपने इस वीडियो में दूंगी, तो मेरे इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। पहले बात कर लेते हैं कि जैसे फ्रेंड्स namkeen बनाने की कुछ फेमस कंपनियां हैं जो आज करोड़ों कमा रही है, जैसे haldiram हो गई, बिशन लाल बाबूलाल, छोटू मोटू, बीकाजी, ये आज करोड़ों की कंपनी बन चुकी है जिन्होंने एकदम छोटे लेवल से स्टार्ट किया था। तो आप भी इनमें से एक अपना ब्रांड फेमस कर सकते हैं, पर वो आपके ऊपर ही डिपेंड करता है कि आप अपनी बिज़नेस की marketing कितना अच्छे कर रहे हैं और मार्केट में आपका प्रोडक्ट कितना अच्छा जा रहा है। कैसे शुरू करें namkeen के बिज़नेस को। इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ ज़रूरी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूर्ण करनी होती है। आपको अन्य बिज़नेस की तरह इसमें भी रजिस्ट्रेशन करना है, साथ ही F S S A I से आपको लाइसेंस लेना होगा। इसके बाद लगभग एक हज़ार स्क्वायर फुट की जगह आपको ज़रूरत होगी। अब बात कर लेते हैं कि कच्चा माल क्या-क्या होगा। कच्चा माल इसमें बेसन, तेल, नमक, ड्राई फ्रूट्स, आपको ये सारा कच्चा माल क्या है बड़े होलसेल मार्केट से ख़रीदना होगा। अगर आप रिटेलर से ख़रीदोगे तो थोड़ा पैसा ज़्यादा लगेगा और investment बढ़ जाएगा। अगर आप होलसेल से ख़रीदोगे थोड़ा investment कम होगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स मार्केट में कहाँ कहाँ और कैसे बेचे। तो आप सीधा मार्केट में होलसेल रेट में बेच सकते हैं। आप अपनी namkeen के पैकेट बनाकर उस पर अपने ब्रांड का लेबल लगाकर शहर या गांव में बेच सकते हैं या आसपास के छोटी-छोटी दुकानों में भी बेच सकते हैं। जैसे मैंने बोला था, जितना अच्छा आप अपना प्रोडक्ट रखेंगे, अपना ब्रांड का, अपने ब्रांड को फेमस कर सकते हैं, क्योंकि क्वालिटी अगर अच्छी होगी, कस्टमर को पसंद आएगा तो लोग आपके ब्रांड के namkeen खाना पसंद करेंगे। आपको अपने उत्पाद का प्रचार ज़्यादा से ज़्यादा करना होगा। आप शुरुआत में namkeen कम रेट में भी बेच सकते हैं, मतलब शुरुआत में कम मार्जिन में अगर आप बेचते हैं तो आपको धीरे-धीरे profit मिलना स्टार्ट हो जाएगा, फिर आप धीरे-धीरे रेट बढ़ा सकते हैं। investment की बात करें तो investment आपके लिए जगह का investment हो गई, माल खरीदने में, स्टाफ की, क्योंकि फ्रेंड्स namkeen बनाने के लिए स्टाफ की ज़रूरत तो पड़ेगी, फिर मार्केट में बेचने के लिए तो तीन से चार आपको स्टाफ रखने पड़ेंगे, फिर उनको सैलरी भी देनी पड़ेगी, तो ये आपका investment होगा। तो अगर लगभग माने तो आपको दो से तीन लाख तक का investment लगता है namkeen बनाने, namkeen का बिज़नेस करने में। अब बात करते हैं profit की। profit की बात कुछ इस तरह है फ्रेंड्स, अगर आप एक किलो का पैकेट namkeen का तैयार करते हैं, वो भी साठ रुपये की लागत पे, तो और उसको मार्केट में आप अस्सी रुपये की किलो के हिसाब से बेचते हैं, तो आपको एक पैकेट के पीछे बीस रुपये कमाते हैं। और आप एक दिन में सौ किलो का प्रोडक्शन करते हैं, मतलब आप सौ किलो एक दिन में namkeen बेच रहे हैं तो एक दिन में आपका कितने का हुआ, दो हज़ार रुपये कमा रहे हैं। तो एक महीने में आप कितने कमा रहे हैं, साठ हज़ार रुपये। ये तो मैंने आपको कम से कम मार्जिन में बताया। और आपके पास कस्टमर ज़्यादा है, आपकी मार्केट में गैदरिंग ज़्यादा है, तो आप और अच्छा profit कमा सकते हैं। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको और भी कोई जानकारी चाहिए इस बिज़नेस के बारे में तो मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ऐसे ही नए नए बिज़नेस आइडियाज़ लाती रहूँगी। धन्यवाद फ्रेंड्स।